अब हम लोग देखते हैं लोक नीति का महत्व। लोक नीति दरअसल जो बनाई जाती है वो जनता के लिए बनाई जाती है, उसके केंद्र में जनता होता है और जनता से जुड़ी समस्याएँ होती है लोकनीति के संदर्भ में। और जनता से जुड़ी समस्या होती है, कुछ मुद्दे होते हैं और यहाँ पर उन मुद्दे को सम, उस समस्या को परिभाषित किया जाता है, संरक्षित किया जाता है और उन्हें राजनीतिक एवं राजनीतिक कार्यसूची में किस प्रकार रखा जाए, यहाँ पर यह अध्ययन आवश्यक हो जाता है। वह क्यों और किसके कारण किस खास दिशा में निष्क्रियता के अनुसरण के लिए सरकार को प्रभावित किया। तो यहाँ पर जैसा कि विद्वान एक थे थॉमस डाई, वे भी कहते हैं कि नीति के संदर्भ में सरकार क्या करती है यह देखा जाता है, वे क्या नहीं करती है, साथ साथ वो ऐसा क्यों करती है, यह और यह क्या भेद करता है, इस संदर्भ में लोकनीति का महत्व हमें दिखता है। और इस तरह लोकनीति के कई घटक हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि जो कोई नीति बनती है तो वह किसी न किसी उद्देश्य के साथ बनता है, वो एक उद्देश्य के साथ एक सुविचारित ढंग से वो निरूपित किया जाता है, उसका एक लक्ष्य होना चाहिए किसी न किसी प्रकार का, और यह जैसे तैसे प्रकट नहीं हो जाता, संजोग बस नीति नहीं बन जाती है, क्योंकि जब लक्ष्य एक बार निर्धारित हो जाती है तभी उसी के अनुकूल नीति तैयार की जाती है और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आवश्यक कार्य दिशा फिर निर्धारित की जाती है। और नीति सुविचारित होती है, यह अलग-अलग निर्णयों की एक श्रृंखला नहीं होती है। नीति वह होती है जो वास्तव में की जाती है, वह वांछित होती है। लक्ष्यों का विवरण नीति नहीं होती है, बल्कि लक्ष्य स्पष्ट रूप से होती है और नीति वास्तविक अर्थों में की जाती है। नीति यह भी बताती है कि समय सीमा क्या होगा जिसके अंतर्गत वह लक्ष्य प्राप्त कर किए जाने चाहिए। नीति का अनुसरण क्रम में कार्य दिशा एक तरह से कहें तो स्पष्ट करती है, वह निरूपण करती है, कार्यान्वयन करती है, मॉनिटरिंग करती है, मूल्यांकन करती है। और वस्तुतः देखा जाए तो लोक नीति का विषय क्षेत्र यहाँ तक स्पष्ट होता है, यहाँ तक विस्तृत होता है जहाँ तक कि राज्य जो नीति अपने समाज के लिए अंगीकार करना चाहता है, जो अंगीकृत करना चाहता है, अपने समाज के लिए जो नियम बनाना चाहता है, उस भूमिका तक नीति का विषय क्षेत्र जाता है। हम देखते हैं कि उन्नीसवीं शताब्दी में राज्य तो था, लेकिन राज्य की सीमित भूमिका सौंपी गई थी। एक उदारवादी भावना के साथ लेसेस फेयर वाली बात कि राज्य की भावना को कम करो, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो इसके कारण वह सामाजिक और आर्थिक कार्यकलाप एक तरह का नियाम नियामक के रूप में कार्य करेगा, न कि प्रवर्तक के रूप में। वह देख रेख करेगा, लोगों की आज़ादी में खलल नहीं डालेगा, राज्य को लोगों को सुरक्षा देगा। हालाँकि हम यह देखते हैं कि बीसवीं शताब्दी के मध्य से यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के क्रम में उसके बाद का दौर देखते हैं तो यहाँ पर फिर राज्य का स्वरूप अलग हो जाता है, अलग भिन्न रूप में दिखती है हमें। बीसवीं शताब्दी के मध्य से राज्य को सम, समाज को विभिन्न आयामों में बढ़ावा देने तथा मूर्त रूप देने में सक्रिय अभिकर्ता के रूप में समझा जाने लगा। राज्य एक सक्रिय अभिकर्ता के रूप में रहेगी और इसका आयाम बहुत ज़्यादा फलक ज़्यादा इसका होगा। और इसके फलस्वरूप हम देखते हैं कि लोक नीति में भी का भी क्षेत्र काफ़ी विस्तृत होता चला गया और न केवल विनियमन से विकास की बात अप, अपनाई गई बल्कि यहाँ पर उद्यम के एक प्रवर्तक के रूप में लोकनीति को अपनाई गई। और भारत जैसे देशों में देखते हैं, विकासशील देशों में देखते हैं तो राज्य की भूमिका बढ़ी, सक्रिय रूप में बढ़ी और एक तरह से शॉर्ट टर्म के साथ साथ दीर्घकालीन उद्देश्य के साथ अपनी नीति को स्थापित किया। हम देखते हैं कि आज़ादी के साथ ही भारत ने न साम्यवाद, समाजवादी व्यवस्था अपनाई, न पूंजीवादी व्यवस्था अपनाई, बल्कि एक तरह का अपने तरह का एक सामाजिक आर्थिक मॉडल अपनाया, मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाया, ताकि तमाम लोगों का विकास हो सके और अपने लोक नीति का लक्ष्य सामाजिक आर्थिक विकास रखा। उसके अनुरूप ही लोग दूसरे देशों से भी सहायता लिया, अपने देश के लोगों को उन्नति करने में सहायक वो बन सके। और हम देखते हैं कि उसके बाद औद्योगिक और कृषि विकास ने भी तेज़ी से विकास किया और यहाँ यह विकास सरकारी के बनिस्बत निजी क्षेत्र के नियंत्रण में अधिक हुआ और निजी क्षेत्र के नियंत्रण के संदर्भ में ही नीतियों का भी निरूपण निरूपण किया गया। हम देखते हैं कि समय समय पर राज्य राज्य और का क्षेत्र काफ़ी विस्तार हुआ और यहाँ पर बदलती हुई नीति के तहत नियंत्रण भी लागू कर दिया गया। एक तरह की हम देखते हैं कि उदार व्यवस्था किस तरह अपनाई गई और हम देखते हैं कि उदारीकरण का भी वह दौर आया जब जो राज्य नियंत्रित क्षेत्र थे उसे उदार कर दिया गया, उसे निजी हाथों में सौंप दिया गया, उसे विदेशी के लिए भी खोल दिया गया, विनियमन समाप्त हो गया और सरकार ने सामाजिक क्षेत्र में भी उत्तरदायित्व ग्रहण किया, सामाजिक संस्कृति को भी आत्मसात किया, उसे बरकरार रह सके, ऐसी भी भावना देखी गई। हम देखते हैं कि दहेज विरोधी अधिनियम पारित किए गए, सामाजिक कुरीति थी लेकिन इसके बाद थी समाज में ही, लेकिन इस कुरीति को इससे पीछा छुड़ाने के, इसे हटाने के लिए, इसके कलंक को धोने के लिए तलाक दहेज विरोधी अधिनियम बनाया गया। तलाक विरोधी अधिनियम हम देखते हैं कि ऐसे भी उदाहरण दिखते हैं जो कि ज़बरदस्ती किसी को तलाक नहीं दिया जाए। कहने का मतलब कि मानवीय आधार रहे, मानवता बचा रहे, इस संदर्भ में नीतियाँ लागू की गई। और कुल मिलाकर हम कहें तो इस तरह का लक्ष्य होता है कि राष्ट्रीय एकता रहे, सामाजिक भावना हमारा सामाजिक विकास करे और जो अभिवंचित समूह है, जो हाशिए पर जो समूह चले गए हैं, उनका भी संरक्षण करना सरकार की नीति के तहत रही। और इसी तरह महिलाओं को भी सशक्तिकरण की दिशा में काफ़ी प्रयास किए गए। इस संदर्भ में नीति बनाई जाने लगी। स्थानीय निकाय को हम देखते हैं कि प्राधिकार हस्तांतरण किए गए, पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई और इसके माध्यम से उनको अधिकार सौंपे गए। न केवल अधिकार संवैधानिक नीति के रूप में इसे स्वीकारा गया और लोक नीति पर भारतीय अनुभव के संदर्भ में हम देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि वर्तमान में भी राज्य की भूमिका के बारे में पूर्व जो विद्यमान धारणा है वह संभावनाएँ प्रतिबिंबित नहीं होनी चाहिए, परंतु किसी भी समय पर वे शासन के अभिप्राय प्रस्तुत करते हैं। हालाँकि न केवल भारत के संदर्भ में बल्कि पूरी दुनिया के संदर्भ में हम देखते हैं तो नीति विश्लेषण को अब बहुत अधिक महत्व मिल जा रहा है। इसके अनुरूप ही कार्य किए जाते हैं और नीति निरूपण के बाद, निष्पादन के बाद मॉनिटरिंग में प्रभाविकता की मात्रा अधिक देखी जा रही है और नीति विश्लेषण में कठोरता की सीमा हम देखते हैं। और हम यह भी देखते हैं कि भारत के संदर्भ में उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे का वह दौर जब विदेशी मुद्रा संकट से देश जूझ रहा था तो वहाँ पर किस तरह नीतियाँ बदली गई, नीतियाँ बनाई गई और यह भी बात हो सकती है कि अगर वो नीतियाँ वो सफल हो जाती तो क्या होता, लेकिन यहाँ पर नीति विश्लेषकों को सीखने का एक अनुभव वो प्रदान करता गया। यह भी कही जाती है कि नीति विश्लेषक जो होते हैं उसे विश्लेषण के लिए नई अवधारणाओं को अपनाने के लिए, नई संरचनाओं के लिए हमेशा खुला होना चाहिए। जैसे कि लोक प्रशासन के सिद्धांतवादियों को नीतियों तथा प्रशासन के अलग परंपरागत अवधारणा को सतत बनाए रखना यह कठिन लगा। जैसे कि पहले माना जाता था कि नीति निरूपण और नीति का कार्यान्वयन दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। नीति निरूपण को राजनीतिक कार्यकलाप के रूप में समझा जाता था और नीति को कार्यान्वयन करने की जिम्मेवारी प्रशासनिक कार्य के रूप में समझी जाती रही थी। हालाँकि यही चीज़ परंपरागत या स्वरूप बाद में अलग हो गया, भिन्न हो गया और यह समाप्त हो गया कहना, इसमें थोड़ा सा मिलावट हो गया और कह सकते हैं कि यह आसान कार्य नहीं रहा कि नीति निरूपण का काम जो राजनीति का था वह कहाँ तक चला जाएगा और नीति कार्यान्वयन का जो कार्यकलाप का जो संबंध था, कार्यान्वयन का प्रशासन का, यह कहाँ से शुरू होता है। दोनों में समंजन हो गया, कहाँ नीति का कार्यान्वयन आरंभ हुआ, कहाँ निरूपण समाप्त हुआ और इस तरह दोनों में ऐसा स्थापित हो गया कि दोनों में दोनों की प्रक्रिया अन्योन्य क्रिया के रूप में है, दोनों को एकीकृत तरीके से देखे जाने लगे थे। और हम कह देखते हैं कि वैचारिक और वैश्लेषिक क्षेत्र में यह परिवर्तन जो आया तो यहाँ पर लोक प्रशासन के विद्वानों ने नीति निरूपण की कमियों पर ध्यान दिया और कार्यान्वयन पर और नीति अभिकल्पना के प्रभाव के लिए जो अधिक सुसंगत मामले हो सकते थे उस ओर अपना ध्यान दिया, आकृष्ट किया।